जो इंडियन मीडिया जिसको मैं समझती हूँ कि तकरीबन 80 टू 90 परसेंट जो है वो कैप्चर हो चुका है अम, अ, narendra modi साहब और उनकी बीजेपी के हाथों, अ, उ- उन्होंने ऐसा ही माहौल क्रिएट किया था कि लगता था कि अ, एक लैंडस्लाइड विक्ट्री बीजेपी की हमारा इंतज़ार कर रही है। मगर जो इंडिपेंडेंट मीडिया आउटलेट्स हैं, इंडिपेंडेंट का मतलब है कि नॉन प्रॉफिट और उनका अ, कोई कॉर्पोरेट उनकी लीनिंग्स नहीं है, वो अ, बताए चले जाए, मुसलसल बता रहे थे। और बल्कि एक दो उनके अ, जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, फॉर्मर सेफोलॉजिस्ट हैं, अब वो पॉलिटिक्स में शामिल हो चुके हैं, योगेंद्र अ, योगी साहब अ, और अ, दो चार और सेफोलॉजिस्ट जो है वो मुसलसल बता रहे थे कि ऐसा ऐसी बात नहीं है, बीजेपी को शायद मुश्किल होगी। उनका मुसलसल मजाक उड़ाया जा रहा था, मगर आज हमने देखा कि वो सच साबित हो गए। और जो उन्होंने स्टेटिस्टिक्स दिए थे, और ये भी एक आपको देखना पड़ेगा कि बहुत सारा सिविल सोसाइटी की तरफ से ये इल्ज़ाम भी आ रहा था कि जो एग्जिट पोल्स हैं, आपको आ, हमारे व्यूअर्स को शायद आ, इसके बारे में मालूम हो, पाकिस्तान में चूंकि इसका रिवाज नहीं है एग्जिट पोल्स का, तो इंडिया के अंदर इसका रिवाज है।
जी।
एग्जिट पोल्स वो आ, आ, आप समझ लें सर्वे होता है जो जब वोट डालकर वोटर्स बाहर निकल रहे होते हैं पोलिंग स्टेशन से, उस टाइम पर ये जो पोलिंग एजेंसी एजेंसीज होती हैं, ये मुख्तलिफ एजेंसीज होती हैं, मीडिया हाउसेज उनके साथ कोलैबोरेट करते हैं, ये वो सर्वे कंडक्ट करते हैं और जो वोटर है उससे पूछते हैं कि आपने किसको वोट दिया, और उसे एग्जिट पोल कहा जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
अब चूंकि इंडिया के अंदर election स्टैगर्ड होते हैं और एक बहुत सारे फेजेस पे मुश्तमिल होते हैं, लिहाजा election कमीशन इस पर बड़ी सख्ती करता है कि ये एग्जिट पोल्स जो हैं, ये जाहिर है कि आप कंडक्ट तो करना शुरू कर देंगे जिस दिन पोलिंग होगी, मगर आपको जब पोलिंग मुकम्मल तौर पर सारे फेजेस खत्म नहीं हो जाते तब तक एग्जिट पोल्स के रिजल्ट नहीं आ सकते। तो इन्होंने वेट किया कि एग्जिट पोल्स जो हैं उसके रिजल्ट उस दिन आएंगे जब पोलिंग खत्म हो जाएगी।
ओके।
तो पोलिंग खत्म हुई जब I think first June को शाम को खत्म हुई, और उसके एक घंटे के बाद से इन्होंने एग्जिट पोल्स के रिजल्ट्स जो है वो देना शुरू कर दिए। और उसके अंदर भी, एग्जिट पोल्स के अंदर भी, और ये तमाम का तमाम मीडिया वही था जिसको उर्फ आम में भारत में गोदी मीडिया कहा जाता है modi की मुनासबत से, क्योंकि इनको narendra modi की पार्टी ने उन्होंने कैप्चर कर लिया हुआ है।
ठीक।
तो ये एक कहा जाता है जो गोदी मीडिया जो है इन्होंने ये सारे एग्जिट पोल्स किए और You know it's ironic, इन्होंने उसको लैंडस्लाइड विक्ट्री ही दिखाया बीजेपी की।
सही।
और अ, ऐसा ही लग रहा था कि ये तो चा, ब- बाज अ, बाज एजेंसीज ने तो 400 से ऊपर ही दिखा दिया, यानी 400 पार वो कर दिया।
जी सीट्स दिखाई, बिल्कुल।
तो अ, वो अ, और अ, वेस्ट बंगाल में वेस्ट बंगाल में आपको माल- मालूम होगा कि it's not a BJP stronghold, ये ममता बनर्जी का स्ट्रांग होल्ड है। और वो अ, उन्होंने कहा जी कि चूंकि वो इनकम्बेंट है वहाँ की, अ, उनके पास हुकूमत है, अ, जो संविधान जिसे वो जो कहते हैं प्रोविंस स्टेट असेंबली की, अ, तो अ, उनका था कि जी ये इनको इनकम्बेंसी का की मार पड़ेगी और वहां पर बीजेपी और ये बीजेपी जीतेगी। और ये election जब अ, सातवां फेज चल रहा था गालिबन या उससे एक दिन पहले, अ, narendra modi ने एक इंटरव्यू दिया था एएनआई को, और उसमें उन्होंने दावा किया था कि वेस्ट बंगाल में बीजेपी सबसे अच्छा परफॉर्म, सबसे बेहतर परफॉर्म करेगी और एक अ, बहुत बड़ा सरप्राइज देगी।
राइट।
अ, और एग्जिट पोल्स में उन्होंने दिखाया कि लैंडस्लाइड कर दिया बीजेपी ने वेस्ट बंगाल में, और ममता बनर्जी जिनका वो स्ट्रांग होल्ड है उनको वाइप आउट कर दिया है। अ, अब आप देखिए कि ममता बनर्जी ने बिल्कुल ही ठोकर मार दी। उन- उनकी पार्टी अ, जो है उन्होंने तृणमूल कांग्रेस, उन्होंने ओवरवेलमिंग majority जो है वो ले ली है वेस्ट बंगाल से। इसी तरह से बाकी, और जिसका जि- आपने जिक्र किया अयोध्या, सबसे बड़ा अपसेट, और और भी बहुत अपसेट्स हैं, यानी अमेठी से अ, स्मृति ईरानी हार गई है।
सही। यस।
अम, और जो जिन्हें ये कहते थे कि पीए हैं अ, अपने राहुल गांधी के, जो कि जाहिर है कि उनकी फैमिली के अ, साथ थे, मैनेज मैनेज करते थे उनकी फैमिली की you know properties को और अ, वगैरह, वो अ, अ, किशोरी लाल साहब चालीस साल से अगरचे वो इस कंस्टिट्यूएंसी में है, लेकिन वो एक you know उस तरह से पॉलिटिकल फिगर नहीं थे।
जी।
अम, जाहिर है कि कांग्रेस के अंदर शामिल थे और लोग उनको जानते हैं अमेठी के लोग, मगर वो उस तरह से नहीं थे। लेकिन जब उनको नॉमिनेट किया गया तो ये काफी बड़ा ब्लो था स्मृति ईरानी के लिए, क्योंकि उन्होंने अपनी सारी पॉलिटिक्स ही वन पॉइंट एजेंडे पे रखी हुई थी कि मैं वो हूं जो राहुल गांधी को हराती है। तो अब जब राहुल गांधी ने वहां से फैसला किया कि वो नहीं अ, लड़ेंगे और किशोरी लाल लड़ेंगे, तो उसके बाद स्मृति ईरानी की कैंपेन में से जैसे अ, वो हवा निकल जाती है, उसके बाद वो उनकी कैंपेन बिल्कुल नोज डाइव की।
हाँ।
और हमने देखा कि वहां पे अमेठी से बहुत सी आवाजें उठ रही हैं।
सही।
खुद बीजेपी के अपने अ, कुछ वर्कर्स थे, अ, उनका मैं सुन रही थी कुछ जगहों के ऊपर, उन्होंने कहा कि स्मृति ईरानी बहुत एरोगेंट हैं और अ, शायद बीजेपी के अपने वर्कर उनको अ, यानी ये कह रहे हैं कि वो ना जीते। तो
ये जो आपने जिक्र किया ना मारवी, आज राहुल गांधी से उसी मीडिया ने जिसका आपने जिक्र किया, जिसके लिए कहा जाता है कि वो narendra modi का मीडिया है, उन्होंने सवाल किया किशोरी लाल साहब के के हवाले से कि वो तो आपके पीए थे, तो उन्होंने पहले तो कॉन्ग्रेचुलेट किया अमेठी के किशोरी लाल को, और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि that's very offensive, ये बदतमीजी है और ये बदतमीजी सिर्फ narendra modi जी की पार्टी ही कर सकती है। मतलब like this is the way he use, मतलब वो फिर भी अपने उस उसमें रहे।
हाँ।
बट या
और modi ने ये कहा था अपनी एक शुरू में ना, जब election कैंपेन जब जब इन्होंने ऐलान किया तो उस वक्त modi साहब ने ये कहा भी था, इस तरह के लफ्ज इस्तेमाल किए थे किशोरी लाल के। वो सीनियर आदमी है, चालीस पैंतालीस साल से वो वहां पे है। लेकिन इसके अलावा एक और, और आप ये देखिए जो किशोरी लाल साहब जो जो जिस मार्जिन से उन्होंने हराया है स्मृति ईरानी को, वो मार्जिन उससे बहुत बड़ा है जिस मार्जिन से वाराणसी से modi साहब खुद जीते हैं।
जी
अब आप इससे अंदाजा कीजिए, ये modi साहब जो हैं वो पिछले election में 2019 में इसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से तकरीबन चार सवा चार लाख के मार्जिन से जीते थे, और इस बार वो गालिबन एक लाख भी पूरा नहीं है उनका मार्जिन।
हम्म
तो इससे आप अंदाजा लगाएं कि कितना। और अयोध्या की बात अगर आप करें, अयोध्या में जो है ना सिर्फ ये कि अपनी सारी राम मंदिर सियासत के बावजूद, अच्छा देखिए जो पूरी कैंपेन थी उसमें तकरीरों में कहीं भी इन्होंने you know इसको वर्बलाइज नहीं किया कि हमने यहाँ पे राम मंदिर बनाया है इसलिए आप हमें वोट दें, because ये उनको मालूम था कि ये बैकफायर होगा, because जो इवन जो बड़े स्टॉन्च भी हिंदूज हैं वो इसको आ, इसको अच्छा नहीं समझते कि आप इसको एक election के इशू के तौर पे, वोटिंग के मांगने के लिए आप इसको इस्तेमाल करें इस इशू को।
हाँ।
लिहाजा इन्होंने उसका जिक्र तो किया, जैसे आ, वो नारा था जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, ये नारा भी लगा। और फिर narendra modi साहब ने अपनी तीन या चार तकरीरों में ये इसको रिपीट किया बार बार कि अगर कांग्रेस आ गई तो वो राम मंदिर को बाबरी ताला लगा देगी, क्योंकि आपको मालूम होगा कि राजीव गांधी ने ताला लगाया था बाबरी मस्जिद को जब ये वीएचपी के विश्व हिंदू परिषद की ये कैंपेन शुरू हुई थी नाइनटीन नाइन्टीज में या तो उस टाइम पे राजीव गांधी ने इसको बाबरी मस्जिद को ताला लगाया था।
बिल्कुल। ओके।
तो अब वो उसको वो पलट के जो है वो कर रहे थे, तो इनडायरेक्टली वो राम मंदिर को बार बार ला रहे थे उसमें, मगर डायरेक्टली उसकी बेस पे वोट नहीं मांग रहे थे। बट लोगों को ये, और अयोध्या अयोध्या के लोगों ने ना सिर्फ ये कि इस पॉलिटिक्स को जो है वो आज मैं समझती हूँ डिफीट किया है, बल्कि ये एक और बड़ा मैसेज है, जो साहब जीते हैं वहां से वो समाजवादी पार्टी के, वो एक दलित, मतलब एक छोटी कास्ट वो उम्मीदवार है।
जी। राइट।
जब वो खड़े हुए, और वो आपको ये भी बता दूं कि जो स्टेट असेंबली है उसमें छह सात बार वो मुंतखब हो चुके हैं, यानी कि पुराने खिलाड़ी हैं, मगर वो स्टेट असेंबली तक महदूद थे। तो पहली बार उन्होंने लोकसभा का election लड़ा और उनको ये टिकट मिल दिया गया। इतनी बड़ी उस वक्त कमेंटेटर्स कह रहे थे कि बड़ा रिस्क है कि आपने अयोध्या से, जो कि एक राम मंदिर जो है, जो इशू है वो बेसिकली ऊंची जाति का इशू है, ब्राह्मण ब्राह्मणिकल इशू है, जो द्रविडियंस हैं और जो बाकी हैं ये उनका इतना बड़ा इशू नहीं है। उनको तो मंदिर में जाने की इजाजत भी नहीं होती है, आपको ये पता होगा। इवन जो अखिलेश यादव है वो यादव है चूंकि, और वो एक बड़ी जाति नहीं है, छो, छोटी जातों में आती है।
क्लास सिस्टम तो बहुत है वहां पर, और क्लास सिस्टम बीजेपी में भी नजर आता है आपको, and BJP serves the upper classes and not the lower
यादव है ना, ये खुद इन्होंने कहा, ये अब, अभी पांचवा शायद फेज था, उसमें वो किसी मंदिर में गए अपनी कैंपेन के दौरान, और आपको हैरानी होगी कि जब वो मंदिर से बाहर निकले तो उस मंदिर को धोया गया।